bollywood के गलियारों से यूँ तो Rivelry की खबरें हमेशा आती ही रहती हैं, चाहे वो आज की बात कर लें या फिर बीते हुए ज़मानों की। लेकिन एक ज़माने में जब भी कोई दो सुपरस्टार आमने सामने होते हैं तो ये अक्सर सुनने को मिलता है कि फिर चाहे वो एक्टर हो या एक्ट्रेस, पर दोनों के बीच में तलखी कहीं ना कहीं मौजूद रहती ही है। vinod khanna और amitabh bachchan ने सत्तर और अस्सी के दशक में पर्दे पर खूब राज किया, साथ में काम भी किया, लेकिन दोनों के बीच हमेशा एक Rivelry रही। कहने वाले कहते हैं कि vinod khanna की पॉपुलैरिटी देखकर amitabh bachchan को एक समय पर डर भी लगने लगा था। गुरुवार का दिन था, तारीख थी 27 अप्रैल 2017, समय सुबह साढ़े ग्यारह बजे और खबर आई कि दिग्गज एक्टर vinod khanna अब नहीं रहे। वे एडवांस ब्लड कैंसर से पीड़ित थे। सिनेमा की दुनिया के हर फैन को जैसे एक तरह से गहरा झटका लग गया। 2 अप्रैल 2017 को ही vinod khanna को मुंबई के रिलायंस फाउंडेशन अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। वो लंबे समय से बीमार थे, लेकिन परिवार ने उनकी बीमारी की बात छुपा कर रखी थी। लेकिन मौत से 21 दिन पहले ही एक तस्वीर सामने आई, जिसे देखकर कोई भी अपनी आंखों पर भरोसा नहीं कर सका। खुद amitabh bachchan भी अपने साथी एक्टर को देखकर दंग रह गए। निधन से 21 दिन पहले अस्पताल से उनकी एक तस्वीर सामने आई, जिसे देखकर किसी को भी अपनी आंखों पर भरोसा नहीं हुआ। तस्वीर में एक बेहद कमज़ोर शख्स बिल्कुल निरीह हालत में दूसरों के कंधे के सहारे खड़ा दिखाई दे रहा था और ये थे vinod khanna. यकीन करना जायज़ भी नहीं था। जिस लंबे चौड़े और बेहद खूबसूरत vinod khanna ने पर्दे पर आखिरी दम तक राज किया, भला कौन यकीन कर सकता था कि वो अंतिम दिनों में ऐसा दिखने लगेगा। vinod khanna जिसकी पॉपुलैरिटी देखकर कभी amitabh bachchan भी सकपका गए थे, डर लगने लगा था कि कहीं नंबर वन की कुर्सी उनसे छिन ना जाए। पाकिस्तान के पेशावर में 6 अक्टूबर 1946 को पैदा हुए vinod khanna 71 साल की उम्र में दुनिया छोड़ गए। उन्होंने दो शादियां की थीं। कॉलेज में दोस्त से संगिनी बनी गीतांजलि से और फिर कविता से। पहली पत्नी का निधन हो गया था। अपने पीछे पत्नी कविता सहित तीन बेटे और एक बेटी का परिवार छोड़ जाने वाले vinod khanna का जीवन उनके फिल्मों की तरह ही रोमांचक रहा है। फिल्मी पर्दे पर एक विलन के तौर पर vinod khanna ने डेब्यू किया था। फिल्म थी मन का मीत और उन्नीस सौ उनहत्तर का साल था। उस दौर में शायद ही ऐसा फिर कभी हुआ कि पर्दे पर किसी विलन ने इतनी पॉपुलैरिटी बटोरी हो। वो फिल्मों में हीरो बनने लगा और देखते ही देखते सुपरस्टार बन गया। पूरब पश्चिम, सच्चा झूठा, आन मिलो सजना, मस्ताना, मेरा गांव मेरा देश जैसी कई सारी फिल्मों के बूते पर vinod khanna ने उस दौर में अपनी एक्टिंग का लोहा मनवाया। लेकिन कहते हैं ना कि हर रोशन चीज़ के पीछे एक अंधेरा भी होता है। vinod khanna के साथ भी ठीक ऐसा ही था। सिनेमाई दुनिया में 70 और 80 के दशक में amitabh bachchan का करियर भी उफान पर था। एंग्री यंग मैन बन चुके amitabh bachchan और vinod khanna में पर्दे पर तो हमेशा खूब दोस्ती दिखी, लेकिन बताया जाता है कि असल ज़िंदगी में दोनों कभी अच्छे दोस्त नहीं बन सके। कहने वाले तो यहाँ तक कहते हैं कि दोनों एक दूसरे के पक्के दुश्मन भी थे। यह दिलचस्प की बात है कि amitabh bachchan और vinod khanna ने परवरिश, खून पसीना, हेरा फेरी और अमर अकबर एंथनी जैसी हिट फिल्मों में साथ में काम किया। दोनों सुपरस्टार्स थे। ऐसे में दोनों की जोड़ी को खूब पसंद भी किया जाता था, लेकिन भीतर ही भीतर कुछ और चल रहा था जिससे दर्शक अनजान थे। उस दौर के लोग बताते हैं कि amitabh bachchan अपने सामने vinod khanna की बढ़ती पॉपुलैरिटी के और करियर ग्राफ से ज़्यादा खुश नहीं थे।
इसकी एक बड़ी वजह थी कि कई फिल्मों में तब मेकर्स ने vinod khanna को पहली पसंद बनाया था। यहाँ तक कि जिन फिल्मों में दोनों साथ थे वहाँ भी कई बार अमिताभ बच्चन की जगह vinod khanna को ज़्यादा पावरफुल रोल मिले। उनका स्क्रीन टाइम भी ज़्यादा रखा गया। vinod khanna रविवार के दिन शूटिंग नहीं करते थे, ये दिन वो परिवार के साथ बिताते थे। मेकर्स को vinod khanna की ये शर्त भी खुशी खुशी कबूल थी। हालांकि अमिताभ और vinod khanna ने कभी खुलकर इस बारे में कुछ बात नहीं करी, लेकिन ये बात vinod khanna भी जानते थे कि अमिताभ बच्चन ने कई फिल्मों से उनके रोल कम करवाए थे। एक इंटरव्यू में जब vinod khanna से इस बारे में पूछा गया तो उन्होंने हंसते हुए जवाब दिया कि हम एक ही समय में फिल्में कर रहे थे, एक ही समय में आगे बढ़ रहे थे, ऐसे में हमारे बीच कंपटीशन ज़रूर था, लेकिन ये कहना कि हम दोनों राइवल थे ये गलत होगा। हमारे बीच कोई दुश्मनी नहीं थी। एक तरफ जहां अमिताभ बच्चन ने bollywood में आगे बढ़ते हुए खूब नाम कमाया, मैं पॉलिटिक्स और अध्यात्म की तरफ मुड़ गया और फिल्मों से मैंने दूरी बना ली। न्यूज़ एजेंसी पीटीआई को दिए एक इंटरव्यू में इसी बारे में अमिताभ कहते हैं कि vinod khanna और शत्रुघ्न सिन्हा ने पॉलिटिक्स ज्वाइन कर लिया और वे वहाँ अच्छा कर रहे हैं। मुझे तो ऐसा लगता है कि मेरे समकालीन एक्टर्स ने मुझे सिनेमा की दुनिया में अकेला छोड़ दिया। बहरहाल यकीनन अमिताभ बच्चन और vinod khanna दोनों ने न सिर्फ बेहतरीन एक्टर्स रहे बल्कि एक समझदार इंसान भी। vinod khanna की निजी ज़िंदगी भी किसी रोमांचक फिल्म जैसी थी। दो शादियां और 1975 में जब वे करियर के टॉप पर थे, अचानक फैसला लिया कि फिल्मों को छोड़कर अध्यात्म का रुख करेंगे, ये हैरान करने वाला था। vinod khanna ने फिल्मों से ब्रेक लिया और ओशो रजनीश से जुड़ गए। न्यूयॉर्क में ओशो के आश्रम में करीब पाँच साल बिताने के बाद vinod khanna वापस लौटे, लेकिन इस बीच बीवी गीतांजलि ने उन्हें उन्नीस सौ पचासी में तलाक दे दिया। उन्नीस सौ सत्तासी में vinod khanna ने डिम्पल कपाड़िया के साथ इंसाफ में कमबैक किया और 1990 में कविता से शादी कर ली। सब ठीक चल रहा था, लेकिन तभी उन्नीस सौ सत्तानवे में उन्होंने भारतीय जनता पार्टी का दामन थामा और राजनीति में आ गए। चार बार पंजाब के गुरदासपुर से सांसद बने और केंद्रीय मंत्री भी बने। साथ ही फिल्मों का सफ़र भी साथ साथ चलता रहा। जीवन के आखिरी दिनों में vinod khanna सलमान खान के साथ दबंग टू और शाहरुख खान के साथ दिलवाले जैसी फिल्में नजर आए थे। 2015 में दिलवाले रिलीज हुई थी। vinod khanna बिल्कुल फिट लग रहे थे, हमेशा की तरह ही टॉल एंड हैंडसम, लेकिन दो साल बाद ही 2017 में उनकी तस्वीर ने जैसे हर किसी को झकझोर कर रख दिया। 27 अप्रैल को हर किसी का दिल टूट गया और मन में बस यही एक बात आई कि vinod khanna तो पर्दे पर अमर हैं, वो ऐसे कैसे जा सकते हैं।